हेलो फ्रेंड्स मैं किर्ती अपने चैनल गार्णिंग विद्किर्ती वर्मा में आप लोग का हार्दिक स्वागत करती हूँ Friends 2022 का ये मेरा पहला वीड़ियो है Friends तो सभी मेरे Friends को नौ वर्ष की हार्धिक सुपकामना है तो Friends आज मैं कुछ Harvesting करने जा रही हूं अपने Kitchen Garden में तो सबसे पहले हम देखते हैं कि मेरे Kitchen Garden में कौनकौनसी चीज तोड़ने लाइख हुई है तो ये देखे Friends यह पालक की शाग बिल्कुल तयार है हर्वेस्टिंग के लिए, दो- 3 बार मैंने इसमें से पालक की साग निकाल ली है, और हर हर्वेस्टिंग के बाद मैं इसमें liquid फटिलाजर देती हूं, या तो सरसो की खली का, या गोबर की खाद का liquid fertilizer, क्योंकि इसमें हम गुडाई नहीं इसी में मैंने मेथी भी लगाई थी जिसे मैंने हर्वेस्ट कर लिया है और कुछ लसन की कलिया इसमें मैंने दबा दी थी तो उससे भी लिफ्स निकल आये हैं तो उसे भी मैं आज कुछ तोड़ लोंगी और इधर मेरा पुराना बैगन का पे रेफ्रेंस आज सिर्फ दो ही बैगन लगे हुए है मेरे किचन गार्डेन में तो आज इसे मैं हर्वेस्ट करूँगी तो आगे बढ़ती हुए फ्रेंस तो इस कंटेनर में मैंने दो सिम्ला मिर्च के पौधे लगाए हुए हैं देखे कितना अच्छा ग्रोथ चल रहा है फ्रेंस और साथ में कुछ बीन नहीं है इसलिए मैं आज नहीं तोड़ूंगी और इसमें भी मैं कुछ-कुछ लोसन की कलिया को दबा दिया था इसमें भी लिफ्स निकल ला है और इधर देखिए इस कंटेनर में टमाटर लगे हुए है फ्रेंस और देखिए दो टमाटर पक के नीचे गिरे हुए हैं तो तो मैं इसे उठा लेती हूं friends, नहीं तो गिलहरियां थोड़े दिर में आएंगे और इसे खा घांगी तो चलिए उठा ही लेती हूं और टमाटर देखती हूं देखिए friends, इधार भी टमाटर लगे हुए हैं थोड़े से कम पके हुए हैं लेकिन मैं तोड़ लोगी क्योंकि जैसे ही पकेगा तो गिलहरिया धावा बोल देती हैं इस पे और खा जाती हैं और देखिए सारे लिप्स इसके थोड़े मुर्ज से गया थे तो मैंने कैची से काट दिया था तो अब नीचे से ग्रोथ हो रहा है इसमें और इधर एक टमाटर है लेकिन बहुत कच्चा है फ्रेंस इसे मैं छोड़ दूगी क्योंकि कच्चा टमाटर गिलहरियों को बिलकुल पसंद नहीं आता है असाइज भी काफी बड़ा है इसका फ्रेंस तो पकने दूगी और इधर देखिए टमाटर मेरे लगे इसमें भी टमाटर लगे हुए है और देखिए ये मेरे सेम फली का बेल है और काफी अच्छी तरह से इसमें फ्रूटिंग हो रही है पूरा जो बेल है वो सेम से भरा हुआ है तो इसे मैं आज हर्वेस्ट कर लूँगी फ्रेंस हर्वेस्टिंग के बाद मैं लिक्विट फर्टिलाइजर देती हूँ तो कभी किचेन वेस्ट का लिक्विट फर्टिलाइजर बना के दे दिया तो कभी सरसो की खली का तो कभी गोबर की खाद का तो मैं किचेन के वेस्ट का दो तरह से इसमें खाद इस्तमाल करती हूँ ए एक दुसे तरह से भी देती हूं उसे भी मैं आप लोग के साथ शेयर करूंगी किसी और वीडियो में तो उससे काफी अच्छी तरह से फ्रूटिंग होती है तो जो हमारे जो छिलके होते हैं और फलो के सबजीयों के तो उसमें हर तरह के निट्रियंट्स पाया जाते हैं जो ह कोई यह नुकसान नहीं पहुंचाते हैं तो देखे फ्रेंट्स मैंने बातों बातों में बहुत सारे सेम की फलियां तोड़ ली है और भी तोड़ रही हूं फ्रेंट्स पूरा मेरा जो बेल है वो सेम फली से भरा हुआ है तो हम जो पेस्टिसाइट का इस्तमाल करते हैं व मिर्ची का पीस के उसका ग्राइंड करके उसका लिक्विड निकालीजह वुच्विड में दोगना पानी मिला के उसको ए-श्प्रे बॉटल में भर के इसको एसप्रे कीजिए तो किसी तरह के कीडे की समस्या आयगी ही नहीं तो इंतजार करना ओँ फ्रेंड्स की कीडे बहुत लगते हैं तो जैसे ही आपका फ्लारिंग पर आ जाए प्लांट तो उसमें स्प्रे करना शुरू कर दीजे तो आपके पौधे जो हैं किड़ों से बचे रहेंगे तो देखिए फ्रेंट्स इतनी मैंने सेम फलियां तोड़ ली है और देखिए दो टमाटर जो पहले से पके गिरा हुआ था उसे भी मैं इस बास्केट में रख लेती हूं और भी टमाटर है उसे भी तोड़ लेती हूं तो गोबर की खाज होता है वह हमारे टमाटर के प्लांट के लिए किसी भी वेजटेबल प्लांट के लिए बहुत ही अच्छा होता है फ्रेंट्स तो हम उसे या तो लिक्विट फर्टिलाजर बना के दे सकते हैं या गुड़ाई करके उसके जड़ के चारो तरब भी डाल स सकते हैं तो काफी अच्छी ते फूटिंग होती है तो देखे थोड़ा टमाटर मैंने तोड़ लिया है और आगे देखती हूं हर आत्मी को बेजटेबुल गाड़नी जरूर करना चाहिए फ्रेंट्स चाहिए वो छोटे से कंटेनर में करें ग्रो बैग में करें किसी में करें लेकिन करना चाहिए कुछ सबजियां हुआ के रखने चाहिए फ्रेंट्स तो देखे इधर कुछ टमाटर है इसे भी मैं तोड़ लेती हूं देखे फ्रेंट्स मैंने तोड़ लिया टमाटर बहुत बड़े बड़े तो नहीं है लेकिन चलिए कुछ तो टमाटर मुझे मिला तो चलिए फ्रेंट्स सिम्ला मिर्ष तोड़ते हैं तो इसमें एक सिम्ला मिर्ष बनने पहले दिखाया था आपको लगा हुआ है इसे भी तोड़ लोगी और एक और है उसे भी तोड़ लेती हूँ तो फ्रेंट्स सिम्ला मिर्ष भी लगाना बहुत असान होता है आप छोटा निकाल लीजे और थोड़ा सुखा के उसको फिर आप स्वाल मिक्सर में डाल लीजे 50% गार्डेन स्वाल और 50% गोबर की खार बहुत अच्छी तरह से जर्मिनेट हो जाते हैं तो देखें मैंने तोड़ा एक सिमला मेर्च और एक और है फ्रेंट्स तो इसे कट कर लिया है मैंने और एक और छोटू से टामाटर लगा वगा हैं मेरा तो मैंसे भी तोड़ लेती हूं फ्रेंट्स और अब चलिए इस पैगान का हर्वेस्टिंग करते हैं दो ही लगा हुआ तो इसे केची से काट के हटा लेती हूं तो बैगन का पेड़ भी लगाना बहुत ही आसान होता है तो इसे मैंने 10 इंच कहीं एक छोटी सी बाल्टी में लगाया है और काफी अच्छी तरह से फ्रूटिंग करते रहता है और मेरे यह दो सल पुराना बैगन का पेड़ है और चलिए अब थोड़ा सा पालक की हर्वेस्टिंग की जाए फ्रेंट्स तो पालक को तोड़ते समय अगर आब इसे 2-3 बार हर्वेस्टिंग लेना चाहते हैं तो आप ध्यान रखें कि सिर्फ लिफी तोड़े इसका रूट वाला नहीं उखाड़ें फ्रेंट्स तो यह नए-ने ग्रोध करेंगे और एक हर्वेस्टिंग के 10 दिन के बाद बहुत अच्छी तरह से फिर हर्वेस्टिंग के लिए तयार होते हैं और यह लिफी वेजिटेबूल है फ्रेंट्स तो इसे नाइट्रोजन दीच फर्टिलाजर बहुत पसंद होते हैं इसलिए गोबर के खाद का लिक्विट फर्टिलाजर इसमें जरूर दीजिए तो काफी पत्ते ग्रीन रहते हैं और हेल्दी रहते हैं कितना ग्रीन है फ्रेंट्स तो इस तरह आप पालक को बहुत आसानी से कोई बी छोटे से छोटे कंटेनर में उगा सकते हैं इसका जो लंबाई है कंटेनर का कम से कम 6 इंच होना चाहिए और 6 इंच से 8 इंच के ग्रो बैग या कंटेनर में बहुत अच्छी तरह से यह हो जाते हैं तो ज्यादा बड़ा गमला लेने के भी ज़रूरत नहीं है और लगाते समय आप इसके नीचे में सुखी पतियां और कीचेन वेस्ट को भर दीजे और उपर से मिट्टी डाल दीजे तो यह बहुत अच्छी तरह से उसमें यह ग्रोथ करते रहते हैं तो चलिए फ्रेंट्स लगबग मैंने हार्वेस्टिंग अपनी पूरी की तो देखिए इतना पालक मैंने तोड़ा है और कुछ लहसुन की पतियां भी तोड़ लेती हूं तो लहसुन जो होता है फ्रेंट्स हमारे हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है हमारे कॉलेस्ट के लेवल को वह सही रखता है हमारे इम्मुनिटी को बुस्ट करता है तो आप हरी पतियों का चटनी भी खा सकते हैं या कोई सबजी में डालके उसे बना सकते हैं अब हमारे हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है और उसे लगाना भी बहुत असान होता है तो हर आप कड़े मिट्टी में पनपने का खत्रा भी नहीं रहता है और गिलारियां भी से पसंद नहीं करती हैं क्योंकि इस कमाग बहुत तेज होता है तो आप छोटे से छोटे कंटेनर में भी लहसन को उगा सकते हैं तो देखिए फ्रिंट्स मैंने आज की हर्वेस्टिंग की पालक का साग है कुछ लहसन की पतियां है दो सिमला मिर्च है दो बैगन थोड़ी से टमाटर और सिम फली तो चलिए फ्रिंट्स बस आज के लिए इतना ही अगर मेरा वीडियो पसंद आया होगा हर्वेस्टिंग का तो लाइक शेर और सब्सक्राइब कीज़ेगा फ्रिंट्स झाल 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 झाल